बारिश का असर पड़ा फसलों पर। जी हाँ, देश के कुछ हिस्सों में बारिश कम होने के कारण चालू खरीफ सत्र में अब तक धान फसल का रकबा पाँच दशमलव छह दो फीसद घटकर तीन सौ तिरासी दशमलव नौ नौ लाख हेक्टेयर रह गया है। कृषि मंत्रालय के शुक्रवार को जारी आंकड़ों में ये जानकारी दी गई है। एक साल पहले की समान अवधि में धान की बुआई चार सौ छह दशमलव आठ नौ लाख हेक्टेयर में की गई थी। धान मुख्य खरीफ की फसल है और इसकी बुआई जून से दक्षिण पश्चिमी monsoon के शुरुआत के साथ शुरू होती है और अक्टूबर से कटाई की जाती है। बुआई घटने से उत्पादन पर असर पड़ने की आशंका है। वहीं मौसम विभाग ने अनुमान दिया है कि सितंबर के महीने में सामान्य से ज्यादा बारिश हो सकती है। चालू खरीफ सत्र में अब तक झारखंड में धान की बुआई का रकबा पिछले साल के मुकाबले नौ लाख अस्सी हजार हेक्टेयर कम है, जबकि मध्य प्रदेश में छह लाख बत्तीस हजार, वहीं पश्चिमी बंगाल में चार लाख पैंतालीस हजार हेक्टेयर का क्षेत्र कम हुआ है, जबकि छत्तीसगढ़ में तीन लाख इक्यानवे हजार हेक्टेयर तो उत्तर प्रदेश में दो लाख इकसठ हजार हेक्टेयर और बिहार में धान बुआई का रकबा पिछले साल से दो लाख अठारह हजार हेक्टेयर कम हो चुका है। वहीं उड़ीसा में की अगर बात करें तो उड़ीसा में भी चौरासी हजार हेक्टेयर और आंध्र प्रदेश में इकतीस हजार हेक्टेयर, तो असम में उनतीस हजार हेक्टेयर, मेघालय में इक्कीस हजार हेक्टेयर और पंजाब में बारह हजार हेक्टेयर के क्षेत्र में कमी आई है। आपको बता दें कि त्रिपुरा में भी एक हजार हेक्टेयर में धान बुआई के रकबे में खास गिरावट नहीं आई है। धान के अलावा चालू खरीफ सत्र में अब तक एक सौ उनतीस लाख पचपन हजार हेक्टेयर के साथ दलहन की बुआई में मामूली गिरावट दर्ज की गई है। एक साल पहले की समान अवधि में ये रकबा एक सौ पैंतीस लाख छियालीस हजार हेक्टेयर था। अरहर दलहन का रकबा पिछले साल के सैंतालीस लाख छप्पन हजार हेक्टेयर के मुकाबले इस बार चवालीस लाख छियासी हजार हेक्टेयर में मामूली रूप से कम है। उधर उड़द के रकबे में भी अगर देखा जाए तो पिछली बार उड़द का रकबा अठतीस लाख अठारह हजार हेक्टेयर था, जो कि अब की बार छत्तीस लाख बासठ हजार हेक्टेयर हुआ है। तिलहन में की बुआई का रकबा भी पिछड़ गया है। चालू खरीफ सत्र में 2 सितंबर तक एक सौ अट्ठासी लाख इक्यावन हजार हेक्टेयर क्षेत्र में तिलहन की बुआई की गई है, जबकि एक साल पहले की अवधि में एक सौ नवासी लाख छियालीस हजार हेक्टेयर था। हालाँकि मोटे सह पोषक अनाज के मामले में बुआई बढ़कर एक, एक सौ अठहत्तर लाख छियानवे हजार हेक्टेयर हो चुकी है, जो पिछले साल की समान अवधि में एक सौ इकहत्तर लाख बासठ हजार थी। नकदी फसलों में कपास का रकबा बढ़ा है और ये बढ़कर एक सौ पच्चीस लाख उनहत्तर हजार हेक्टेयर पहुँच गया है और गन्ने का रकबा एक साल पहले की समान अवधि की तुलना में थोड़ा बढ़ा है और पचपन लाख पैंसठ हजार हेक्टेयर से थोड़ा अधिक ही बढ़ा है।
आंकड़ों से पता चलता है कि चालू खरीफ सत्र में अब तक जूट की खेती का रकबा छह लाख पिचानवे हजार हेक्टेयर पर लगभग अपरिवर्तित रहा है। वहीं भारतीय मौसम विभाग के अनुसार जून अगस्त की अवधि के दौरान देश में दक्षिण पश्चिमी मानसून की छह प्रतिशत अधिक बारिश हुई है। हालांकि देश के पूर्वी और पूर्वोत्तर क्षेत्रों में इसी अवधि में नाइन फीसदी कम बारिश, उन्नीस फीसद कम बारिश दर्ज की गई है। पूरे देश में सितंबर के दौरान मासिक वर्षा सामान्य से अधिक रहने की फिलहाल संभावनाएं जताई जा रही हैं। Bureau report, market times TV.